और बात करेंगे Babar Azam की, जिनकी आप कह सकते हैं कि स्पेस पर जो डिस्कशंस हुई वो बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। Babar Azam अपने फैंस के लिए आए, अपने चाहने वालों के लिए आए और स्पेस पर एक लंबी चौड़ी उनकी डिस्कशन हुई, फैंस के सवालों के जवाब उन्होंने दिए। और एक बड़ा मजेदार जवाब सवाल यह भी था, वो था Muhammad Rizwan का। रिजवान साहब जो उनके पार्टनर भी, उन्होंने पूछा भैया शादी कब कर रहे हो, उसको लेकर भी एक बड़ी मजेदार चीज उन्होंने, एक बड़ा मजेदार रिप्लाई Babar Azam ने वहां पर दिया। कहीं ना कहीं एक, एक अच्छी मुहिम, एक अच्छा मैसेज, या फिर आप कह सकते हैं कि एक अच्छी पहल Babar Azam की। और Babar Azam ने अपने फैंस को बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं किया, निराश नहीं किया और उनके सभी सवालों के जवाब वहां पर दिए और बहुत अच्छी तरीके से दिए और एक लाइफ का बड़ा लेसन दिया अपकमिंग यंगस्टर्स को, बडिंग क्रिकेटर्स को, या फिर कोई भी इंसान लाइफ के किसी भी फेज में हो, किसी भी एस्पेक्ट की हो, आप बात कर लीजिए।
सामईन Babar Azam जो कि पाकिस्तान की इस वक्त अगर ये कहा जाए कि सेलिब्रिटीज़ में सबसे ज़्यादा शोहरत रखते हैं तो गलत ना होगा। वो जो भी कोई काम करते हैं वो पाकिस्तान में ट्रेंड बन जाता है और फैंस के साथ उनका जो बॉन्ड है, जो ताल्लुक है, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर के फैंस के साथ वो जिस तरह उन्हें हम्बली मिलते हैं वो भी काबिल तकलीद भी है और फैंस को काफ़ी पसंद भी। अब गुज़श्ता रोज़ एक Twitter Space, जिसे अब एक्स कहा जाता है, उस पर एक स्पेस रखी गई जिसमें Babar Azam समेत Muhammad Rizwan और उनके काफ़ी फैंस ने शिरकत की। वहां पर कई किस्से कहानियां Babar Azam ने खुलकर सुना और ये पहला मौका था जब Babar Azam किसी स्पेस में आकर इस तरह खुलकर बात करते रहे अपने फैंस के साथ, उनके सवालात के जवाब देते रहे। फिर Muhammad Rizwan ने भी चंद दिलचस्प सवालात पूछे, खासकर जो उनकी शादी के बारे में पूछा गया सवाल था वो इस वक्त पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर हर तरफ वायरल नजर आता है। जबकि इतना ही नहीं, भारत के सोशल मीडिया पर भी Babar Azam की ये बातें ट्रेंड करती रहीं और उस पर खुलकर भारतीय क्रिकेट शायकीन भी तबसरे करते रहे और Babar Azam की इस चीज को सराहते रहे कि वो कितने हम्बल हैं और इतनी बड़ी सेलिब्रिटी, इतने बड़े स्टार होने के बावजूद अपने फैंस के लिए टाइम भी निकालते हैं, उनके साथ गपशप भी करते हैं, हंसी मजाक भी करते हैं और अपनी लाइफ के अप्स एंड डाउन्स पर भी खुलकर बात करते हैं। इसी बात पर फिर भारत के मीडिया ने भी एक मुकम्मल रिपोर्ट बनाई है। आइए आपको वही सब कुछ दिखाते हैं कि इस सारी स्पेस के बारे में भारत का मीडिया Babar Azam के बारे में क्या कुछ कह रहा है।
और बात करेंगे Babar Azam की, जिनकी आप कह सकते हैं कि स्पेस पर जो डिस्कशंस हुई वो बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। Babar Azam अपने फैंस के लिए आए, अपने चाहने वालों के लिए आए और स्पेस पर एक लंबी चौड़ी उनकी डिस्कशन हुई, फैंस के सवालों के जवाब उन्होंने दिए और बड़ी मजेदार कुछ किस्से भी वहां पर हुए, कुछ बड़ी चीजें उन्होंने रिवील भी करी। आ, उनके ड्रीम बैटिंग पार्टनर कौन है ये उन्होंने बताया। Virat Kohli, Steve Smith, Kane Williamson, Root, इनमें से बेस्ट कवर ड्राइव उनको किसका लगता है वो उन्होंने बताया। उसके अलावा अगर आप बात करोगे अपने करियर के सबसे मुश्किल दौर के बारे में, उन्होंने बताया कि देखिए it's not always कि आपको हमेशा हैप्पी टाइम्स होते हैं, आपके करियर के जो स्ट्रगल होते हैं वो आपको आपकी लाइफ के सबसे बड़े लेसन्स देते हैं, सिखाते हैं आपको कि किस तरीके से लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं और आपको स्ट्रगल करना पड़ता है, हसल करना पड़ता है इस लाइफ में, तब जाकर आप सफलता वो सब हासिल कर पाओगे, वो सब सक्सेस अचीव कर पाओगे। तो कहीं ना कहीं Babar Azam ने सभी को एक मैसेज भी दिया अपनी लाइफ के वो स्ट्रगल्स बताकर किस तरीके से दुनिया बस ये जानती है कि भाई ज्यादा लोग ये नहीं जानते सब ये जानते हैं कि भाई उन्होंने एज अ बॉल बॉय भी काम करा है, वो सारी चीजें हैं, वो पैशन आउट ऑफ पैशन होता है, लेकिन क्रिकेट से अलग उनके लाइफ के ऐसे भी स्ट्रगल्स थे कि उन्हें लेबर का काम भी करना पड़ा। ये सारी चीजें Babar Azam ने रिवील करी उस स्पेस सेशन में आप कह सकते हैं, जहां पर फैंस के बड़े मजेदार सवालों के जवाब दिए। और एक बड़ा मजेदार जवाब सवाल यह भी था, वो था Muhammad Rizwan का। रिजवान साहब जो उनके पार्टनर भी, उन्होंने पूछा भैया शादी कब कर रहे हो, उसको लेकर भी एक बड़ी मजेदार चीज उन्होंने, एक बड़ा मजेदार रिप्लाई Babar Azam ने वहां पर दिया। तो क्या कुछ हुआ इस सेशन में वो आपको बताते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा वायरल हुआ ये सेशन और कहीं ना कहीं एक, एक अच्छी मुहिम, एक अच्छा मैसेज, या फिर आप कह सकते हैं कि एक अच्छी पहल Babar Azam की, क्योंकि अमूमन आप देखते हो कि हर क्रिकेट फैन अपने आइडल को या फिर जिनको सबसे ज्यादा, जिनके सबसे बड़े जबरा फैन है, बड़े बड़े आप कह सकते हैं कि सोशल मीडिया पर पॉपुलर क्रिकेटर्स है, विराट कोहली से ज्यादा पॉपुलर तो कोई है ही नहीं है दुनिया में। तो हर फैन चाहता है कि अपने फेवरेट क्रिकेटर से एक बार मुझे भी ये मौका मिले, अपॉर्चुनिटी मिले कि मैं अपने फेवरेट क्रिकेटर से अपना मनपसंद सवाल पूछूं। और Babar Azam ने अपने फैंस को बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं किया, निराश नहीं किया और उनके सभी सवालों के जवाब वहां पर दिए और बहुत अच्छी तरीके से दिए। कहीं ना कहीं मैं बस हाईलाइट्स आपको दूंगा, मेन क्या कुछ चीजें थी, स्ट्रगल के बारे में बात करेंगे, करियर के सबसे इमोशनल मोमेंट्स क्या थे, सबसे हार्ट ब्रेकिंग मोमेंट्स क्या रहे हैं। अभी वर्ल्ड कप भी हारे, लेकिन उससे भी पहले एक बड़ा इमोशनल मोमेंट था उनके उनके कैप्टनसी करियर का। सारी चीजें आपको एक एक करके मैं बताता हूं। सबसे पहले जी बात करते हैं कि Babar Azam के फेवरेट नॉक्स कौन कौन से रहे हैं। अब फेवरेट नॉक्स मैं आपको बता देता हूं कि भाई उनकी जो सेंचुरी आई थी ब्रिस्बेन में अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया इन 2019, ये उनके टेस्ट के फेवरेट नॉक्स हैं जो उनका ऑस्ट्रेलिया में शतक आया इन ब्रिस्बेन। एंड then उसके अलावा एक सौ छियानवे जो उन्होंने अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया ही किया था कराची में, वो आपको याद आएगा, वो भी एक बड़ी जबरदस्त पारी खेली थी Babar Azam ने। ये दोनों तो हो गए उनके रेड बॉल क्रिकेट के दो फेवरेट नॉक्स। एक सौ अट्ठावन उन्होंने करे थे अगेंस्ट इंग्लैंड, ये उन्होंने ओडीआई में करा था, ये बर्मिंघम में, ये उनकी ओडीआई में बेस्ट पारी होगी। और टी ट्वेंटीज में जो उनके शतक आए हैं against South Africa and against New Zealand, वो उन्होंने ये चार पारियों का जिक्र करा कि ये आ, मतलब मेरे दिल में इनके लिए अलग से स्पेशल जगह, ये पारियां मुझे का, काफी पसंद है। Babar Azam ने अपने चार फेवरेट नॉक्स इनको वहां पर, उन्होंने इंडिया के वर्सेस भी मैच में एक पारी खेली थी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, उन्होंने आप कह सकते हैं कि अगेंस्ट न्यूजीलैंड 2019 वर्ल्ड कप में एक बड़ी जबरदस्त सेंचुरी वहां पर जमाई थी, बट उन्होंने ये चार पारियां वहां पर आ, आप कह सकते हैं कि ये बताई कि ये है जी मेरी सबसे बेस्ट नॉक्स है, मेरी फेवरेट नॉक्स। इमोशनल मोमेंट्स के बारे में जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने इमोशनल इमोशनल मोमेंट्स में, या फिर आप कह सकते हैं कि जिन मोमेंट्स में बहुत ज्यादा भावुक हो गए वो कौन सी मोमेंट्स थी, तो उन्होंने कहा कि देखिए ऑब्वियसली जब आप अपने देश के लिए डेब्यू करते हैं वो उससे ज्यादा इमोशनल मोमेंट नहीं होता, क्योंकि आप जिंदगी भर उसके लिए मेहनत करते हैं। डेब्यू, कैप्टनसी जब उन्हें कप्तानी मिली करे, वो भी एक बहुत ही स्पेशल मोमेंट था और आप ऐसे मोमेंट्स को सेवर करते हैं, ऐसे मोमेंट्स को चेरिश करते हैं। तो उनका डेब्यू पाकिस्तान के लिए, आ, उनका कैप्टनसी डेब्यू आप कह सकते हैं जब कप्तानी मिली, और आप कह सकते हैं सबसे हार्ट ब्रेकिंग मोमेंट जो उनके लिए था, सबसे इमोशनल मोमेंट था जो बहुत ज्यादा मुश्किल होता है झेलना, वो था अगेंस्ट जिम्बाब्वे। जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आपको याद आएगा, जिम्बाब्वे ने पाकिस्तान को हरा दिया था, इंडिया से भी हारे थे पहले, फिर जिम्बाब्वे ने हरा दिया, तो उन्होंने कहा कि वो हार्ट ब्रेकिंग था, तो बहुत ज्यादा मुश्किल था वो। तो उन्होंने ये मोमेंट सुने हैं कि भाई ये इमोशनल और हार्ट ब्रेकिंग मोमेंट्स थे।
आगे आने वाले फ्यूचर गोल्स को लेकर उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा कि डेफिनेटली अपने देश को सर्व करना, बड़े ग्लोबल स्टेजेस पर, बड़े इवेंट्स में उन्होंने कहा मैं अपकमिंग वर्ल्ड कप्स खेलना चाहता हूं, बड़े इवेंट्स जो हैं पाकिस्तान के लिए जीतना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि ये मेरा, ये मेरे फ्यूचर गोल्स हैं और ये मैं आगे आने वाले समय में ये सब चीजें अचीव करना चाहता हूं। अब आ जाते हैं जी सबसे बेस्ट कवर ड्राइव उनको किसका लगा। अब जब स्टीव स्मिथ से सवाल पूछा गया था एक सेशन में, उन्होंने विराट और बाबर में से विराट कोहली का कवर ड्राइव चूज करा था, लेकिन Babar Azam ने स्टीव स्मिथ को ही वहां पर चुना। उनसे यह नहीं पूछा था कि स्टीव स्मिथ या विराट, उनसे बस ये पूछा गया कि आपके अलावा भाई किसका बेस्ट कवर ड्राइव आपको लगता है, तो उन्होंने साफ सीधा स्टीव स्मिथ का वहां पर नाम लिया और बताया कि स्टीव स्मिथ है कि भाई वो है जिनका कवर ड्राइव उनको सबसे ज्यादा पसंद है। ड्रीम बैटिंग पार्टनर उनको उन्होंने किसको चूज किया? ड्रीम बैटिंग पार्टनर ना विराट कोहली का नाम लिया, ना पाकिस्तान के किसी लेजेंडरी प्लेयर का नाम लिया, ना सचिन तेंदुलकर, उन्होंने नाम लिया एबी डिविलियर्स का, South Africa maestro, South African maestro AB de Villiers, उनका नाम उन्होंने लिया कि उन्होंने कहा मैं उनके एज एन ओपोनेंट उनके अगेंस्ट खेला बट उनके साथ नहीं खेल पाया, तो उन्होंने कहा कि मैं मेरे dream batting partner AB de Villiers ही होंगे। अब आ जाते हैं जी करियर के स्ट्रगल्स के बारे में, जिसको लेकर स्पेशली ये वीडियो की गई है। देखिए हम सब जानते हैं सब आप क्रिकेटर्स के, ये तो हर कोई उस चीज को चेरिश कर लेगा यार, सब सेलिब्रेट करते हैं कि आपने अचीव जो कुछ किया है, सब वो चीज मानते हैं कि यार ये तो क्रिकेट खेलते हैं, लाइफ बड़ी आसान है, इनको इतने सारे ब्रांड्स एंडोर्स करते हैं, करोड़ों रुपए कमाते हैं, सारी लाइफ बढ़िया है। लेकिन उस स्टेज तक पहुंचने के लिए खिलाड़ी को कितना स्ट्रगल करना पड़ता है, ये Babar Azam ने कहीं ना कहीं बताया और एक लाइफ का बड़ा लेसन दिया अपकमिंग यंगस्टर्स को, बडिंग क्रिकेटर्स को, या फिर कोई भी इंसान लाइफ के किसी भी फेज में हो, किसी भी एस्पेक्ट की हो, आप बात कर लीजिए, उन्होंने एक बड़ा मैसेज दिया कि आपको लाइफ में कुछ अचीव करने के लिए बहुत सारे स्ट्रगल्स करने पड़ते हैं। मैंने भी किया, ये सब तो सब जानते होंगे कि यंग डेज में Babar Azam as a ball boy भी पाकिस्तान में आपने देखा होगा, वो छोटे बच्चे के इनके विजुअल जब वो छोटे थे एज अ बॉल बॉय उन्होंने काम करा।